स्वागत है आप सभी का सोलरेवल के एक नए वीडियो में इस वीडियो में बात करेंगे जनवोल्ट कंपनी के मोस्ट एफिशेंट बीएल डीसी फैन के बारे में साथ में ये भी जानेगे अगर आप अपने घर के लिए एक नया फैन परचेस करें तो आपको बीएल डीसी या फिर नॉर्मल फैन कौन सा फैन यहाँ पर सलेक्ट करना चाहिए साथ में ये भी जाने है जन्वोल्ट कंपनी के BLDC फेन को आप पर्चेस करते हैं तो क्या यहाँ पर आपके लिए प्लस पोइंट होते हैं यह पूरी जानकरी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है अब बिना टाइम वेश्ट के हुए यहाँ पर देखते हैं कि बोक्स के अंदर हमें कौन-कौन से कंपोनेट मिलते हैं फर्स्ट हमें यहाँ पर मिल जाती है एक यूजर मैनुल गाइड जिसके अंदर टॉप साइड में जन्वोल कंपनी का लोगो देखने हो मिलता है नीचे की साइड में लिका हुआ है BLDC फेन जिसके अंदर 30 वाट की मोटर यहाँ पर लगे हुई है नीचे की साइड में आपको बतायागा है कि इस फेन के उपर आपको 2 साल की वारंटी मिल जाती है साइड में आपको टायर्मेंट कंडिशन इसकी स्पेसिफिकेशन और कंप्लीट यहाँ पर जो भी इंस्ट्रक्शन वगेरा है सबी चीज़े आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है इसके बाद में यहाँ पर है यह मोटर साथ में आपको यहाँ पर एक रिमोट भी मिल जाता है जिससे आपकी जो फेन उसे स्मार्टली कंट्रोल कर सकते है टाइमर लगाना, स्पीड कंट्रोल करना यह सबी ओप्शन आपको यहाँ पर मिल जाते है इसके बाद में यहाँ पर एक hanging के लिए road साथ में यहाँ पर आपको तीन blade मिल जाती है जिने आप जो motor race के यहाँ पर connect कर सकते हैं साथ में आपको दो cap दी गई है और hanging clip आपको यहाँ पर मिल जाते हैं और साथ में एक nut boat extra मिल जाते हैं यहाँ और ओर बात करें तो यहाँ पर जितने भी component आपको एक required होते हैं फैन को connect करने के लिए इस्टोल करने के लिए वो सबी चीज़े यहाँ पर दी गई है केवल आपको extra यहाँ पर wire की requirement होगी अब बात करते हैं BLDC फैन normal फैन से कैसे different है और यहाँ पर इसे खरीदने के क्या benefit हमारे लिए हो सकते हैं फर्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर physical overview की तो जिससा आप देख सकते कि अगर आप एक normal fan की motor को देखेंगे तो यहाँ पर एक capacitor लगा हुआ होता है यानि कि यह पूरा system electronically control होता है जिसका benefit मिलता है कि हम यहाँ पर remote को भी use कर सकते है और remote की मदद से यहाँ पर जो speed है उन्हें भी control कर सकते है on off कर सकते है LED light है उसे भी हम काम में ले पाएंगे और साथ में यहाँ पर timer भी set कर सकते हैं तो यह benefit हमारे लिए होता है कि अगर electronically fan control होगा तो हम इसे smart तरीके से भी काम में ले पाएंगे इसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ पर bottom side की तो जिसे आप देख सकते कि बागी fan तो normally है बट नीचे की side में आपको एक LED light भी मिल जाती है अब हर BLDC fan के अंदर आपको light नहीं मिलती है जनवल्ड company के सपास काफी सारे variant है कुछ के अंदर आपको यहाँ पर LED light है वो मिलेगी और कुछ variant में light नहीं है तो आप अपने preference के हिसाब से जो है वो सही model select कर सकते हैं अब यह light कोई ज़्यादा powerful तो नहीं होती है बत night time के अंदर आप इसे काम में ले सकते हैं नॉर्मल जो है रोशनी आपको मिल जाएगी काफी लोगों को आदत होती है night time पे 0.5 bulb के आप सपास के बल्ब को काम में लेते हैं उसकी जगे आप इसे काम में यहाँ पर ले सकते हैं और एक और खास चीज यहाँ पर है कि यह light blink करती है यह आपकी electricity को consumption नहीं कर रही होती है यह इसके जो rotation है इसकी मदद से यहाँ पर यह light यह blink करती है तो यह कहाँ पर काफी एक खास चीज आप लोगों के लिए हो जाती है अब इसके बाद में बात करें यहाँ पर benefits की तो सबसे बड़ा जो benefit है वो है यह power efficient होते है यानि इनका जो power consumption होता है वो काफी कम होता है अगर आप एक normal fan से इने compare करते हैं तो लगबग एक तिहाई का यह power consumption यहाँ पर करते हैं इसका benefit मिलता है कि अगर आपके आप लिमिटेट जो power का source है या फिर जो बिजली आप बचाना चाहते हैं या फिर inverter के उपर आप इसे चलाते हैं तो आपको तीन गुना ज़्यादा यहाँ पर backup मिलेगा तो यह एक बहुत बड़ा plus point यहाँ पर हो जाता है इसके बाद में next यहाँ पर जो बड़ा benefit आपको मिलता है कि यहाँ पर जो operation होता है वो एक noise free है यानि कि किसी भी type का यहाँ पर कोई ज़्यादा आपको sound सुना ही नहीं देता है एक हवा का sound होता है वो normal सभी fan में आएगा वो चीज़ तो है बट उसके अलावा यहाँ पर कोई additional आपको sound सुना ही नहीं देगा है इसके बाद में बात करें third benefit की तो यह fan electronically controlled होता है जिस वज़े से आपको यहाँ पर एक remote controller का भी option मिल जाता है जिसकी मदद से आप speed को कम ज्यादा यह सबी चीज़े बड़ी आसानी से कर सकते हैं और जो regulator का एक आपको cost होती है वो भी आप यहाँ पर बचा सकते हैं क्योंकि उसे भी लगाने की यहाँ पर कोई भी आपको जुरत नहीं होती है एक last or main benefit और यहाँ पर बच गया है वो है कि यह BLDC motor के साथ आ रहे हैं इसका यहाँ पर मतलब ही होता है कि इसके अंदर जो Bruce Lace technology है उसको काम मिल लिया गया है जिस वज़े से यहाँ पर friction भी कम होता है और power का जो distribution है वो भी proper होता है जिससे कहीं न कहीं जो life span है वो भी बढ़ता है और यहाँ पर current का जो low से वो भी कम होता है तो यह सबी benefit आपको यहाँ पर मिल जाते हैं BLDC fan के साथ में दोस्तों अब बात आजाती है main benefit की यानि कि Genvolt की BLDC fan को आपको क्यों करीदना चाहिए तो इसका सबसे main reason है वो है pricing का अगर आप एक normal BLDC fan purchase करते हैं तो उसके लिए आपको 3500 रुपे तक यहाँ पर देने पड़ सकते हैं लेकिन अगर आप Genvolt company का BLDC fan purchase करते हैं तो इसके लिए आपकी जो pricing start होती है वो केवल 2499 रुपे से शुरू हो जाती है और इसके बाद में अगर आप हमारा promo code use करते हैं यानि कि Solurable का जो promo code है इसे काम में लेने पर आपको 12% का extra discount मिल जाता है यानि कि इस promo code को लगाने के बाद ये fan आपको केवल और केवल 2200 रुपे मिल जाता है अगर आप markets इसे compare करेंगे तो एक normal जो आप fan खरीदते हैं उसकी भी costing 1800 से 2000 रुपे होती है तो केवल यहाँपर 200 रुपे extra देती है आपको एक BLDC fan मिल जागा और regular fan का जो power consumption होता है उसमें आप 3 fan को यहाँपर चला पाएंगे तो यह अपने आप में एक बड़ा benefit आपके लिए हो जाता है अगर आप इस fan को purchase करना चाते हैं तो janpulse.com जो website है यहाँ से जाके आप इसे purchase कर सकते हैं साथ में यह fan Amazon पे भी आपके लिए available है वहाँ से भी जाके आप इसे purchase कर सकते हैं जो भी link है वो सबी चीज़ा आपको description के अंदर मिल जाएगी वहाँ से जाके आप इसे खरीच सकते हैं अगर वीडियो पसंद आया तो इसे like कर दीजे आपको कोई सुजाव है या आपको प्रशन में पूछना चाते हैं तो नीचे comment section में पूछ सकते हैं साथ ही हमारे चैनल को subscribe करके हमें सपोर्ट करें जय हिंद जय भालत